हेलो दोस्तों, आज फिर से एक नई video में आप सभी का welcome करता हूं। दोस्तों आज की video अगर आपने देख ली तो आपको और भी कोई भी video देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स आज की video में जो मैं एडिटिंग बताने वाला हूं कि आप seriyal की video को किस तरीके से edit कर सकते हो, ये चीज अगर आज की video में आपने पूरा देख लिया तो आपको कोई भी एडिटिंग की video देखने की आपको जरूरत पड़ेगी ही नहीं। क्योंकि फ्रेंड्स मेरे बताए हुए video को कई सारे सब्सक्राइबर ने अपनाया, जिनके फ्रेंड्स एक एक दिन में पच्चीस हजार, पिचहत्तर हजार, पचास हजार ऐसे सब्सक्राइबर उनके कंप्लीट हो गए और एक एक महीने में एक एक लाख, डेढ़ लाख तक सब्सक्राइबर उनके कंप्लीट हो चुके हैं। और कई भाइयों का ऐसा भी मैसेज आता है कि सर मैंने आपके बताए हुए तरीके को यूज किया, मेरा चैनल ब्लॉक हो गया। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि आप लोग ये सोचते हो कि जो मैंने बताया वो आपने पूरा किया, बट लेकिन आप उसको पूरा नहीं करते हो। जल्दबाजी में जैसे मर्जी वैसे एडिटिंग करके और उसको आप video को upload कर देते हो और वो ब्लॉक आपका आ जाता है। तो आज की video में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप पूरा full editing करोगे तो आपके अच्छे खासे व्यूज आने के चांसेस आपके होंगे। तो फ्रेंड्स आज की video में स्टार्ट करता हूं, स्टेप बाय स्टेप देखना, शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना, जो भी पॉइंट को बताऊंगा उसको जरूर ध्यान से सुनना। तो आइए फ्रेंड्स अपने मोबाइल की स्क्रीन लेकर चलता हूं और आपको मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाता हूं। जैसा कि फ्रेंड्स देख पा रहे हो साइड स्क्रीन में आपको मेरा मोबाइल दिख पाएगा, मैं मोबाइल की स्क्रीन पे आ गया हूं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं क्या करता हूं, कैपकट को इंस्टॉल कर लेता हूं। चाहे फ्रेंड्स आपने कैपकट को अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो आपको क्रोम पे जाना है, कैपकट एपीके लिख के सर्च मारना है और आपका कैपकट वहां पे शो होना चालू हो जाएगा और वहां से आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पे मैं कैपकट को चालू कर लेता हूं, ये जैसे ही फ्रेंड्स मैंने कैपकट को चालू किया तो फ्रेंड्स नॉर्मली कैपकट को चालू करने के लिए आपको वीपीएन का यूज करना पड़ेगा, क्योंकि कैपकट इंडियन नहीं है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको कोई सा भी एक वीपीएन आप इंस्टॉल कर सकते हो प्ले स्टोर से, इसको ओपन करके फिर उसके बाद कैपकट को यूज करोगे तो आपका कैपकट चलेगा और स्टार्ट होगा। तो उसके बाद क्या करना फ्रेंड्स, यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे जाना है। न्यू प्रोजेक्ट पे जाने के बाद जैसे कि फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको एक video दिखाना चाहता हूं कि मैं उस तरीके की video editing करना सिखाऊंगा कि जिससे फ्रेंड्स आपका कभी भी copyright नहीं आएगा। तो पहले फ्रेंड्स आप ये video देखो कि फ्रेंड्स इस video को मैंने edit किया है और इसको फ्रेंड्स upload भी करूंगा तो भी ये बिल्कुल भी copyright नहीं आएगा। तो आप एक बार इस video को देख लो एक बार आप। जैसा कि फ्रेंड्स ये देख पा रहे हो ये video है फ्रेंड्स, ये ऊपर जो है ये गोल गोल घूम रहा है, ये जो फ्रेंड्स ये बैकग्राउंड देख रहे हो चल रहा है और साइड में मैंने एक छोटा सा जो इमोजी टाइप का होता है वो लगा रखा है और फ्रेंड्स ये यहाँ पे video मेरी चल रही है। तो फ्रेंड्स ये पूरी फुल video है, छोटी video नहीं है, तेईस सेकंड, तेईस मिनट की पूरी video है। ये जो seriyal होता है उसकी पूरी तेईस मिनट की video है। तो फ्रेंड्स इस video को पूरा जरूर देखना क्योंकि मैं आपको स्टार्ट करने वाला हूं कि किस तरीके से आपको एडिटिंग करना है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको video को डाउनलोड कर लेना है जो seriyal की video आप डालना चाहते हो। तो फ्रेंड्स मैं नए प्रोजेक्ट पे जाता हूं और यहाँ पे मैंने फ्रेंड्स जैसे कि मैंने ये, ये video है मेरी, तो इस video को मैंने डाउनलोड कर लिया। तो इस video को सीधा आप इस पर लगाओगे तो नहीं हो पाएगा। उसके लिए सबसे पहले आपको ये, ये बैकग्राउंड है, ये बैकग्राउंड देख लो आप, ये इस बैकग्राउंड को आपको लगाना है सबसे पहले।
इस बैकग्राउंड को फ्रेंड्स लगाने के लिए आपको क्या करना है, ये बैकग्राउंड आपको कहां से मिलेगा, आपका यही दिमाग में रहता है ना कि ये बैकग्राउंड आपको कहां से मिलेगा। तो ये बैकग्राउंड मैं आपको बताऊंगा कि ये बैकग्राउंड आपको किस तरीके से और कैसे मैं आपको देने वाला हूँ, वीडियो के एंड में मैं आपको ये बताऊंगा। तो फ्रेंड्स जैसा कि देख पा रहा हो ये वीडियो है, ये वीडियो आपको कहां से मिलेगा, जो बैकग्राउंड में वीडियो चल रही है, जैसे मैं स्टार्ट करता हूँ, ये बैकग्राउंड की वीडियो आपको कहां से मिलेगी, ये वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। कहां पे प्रोवाइड करूंगा, वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको ये मिलेगा। जैसे कि फ्रेंड्स देख पाओगे बैकग्राउंड में ये चल रहा है, घूम रहा है ये। उसके बाद क्या करना फ्रेंड्स, उसके बाद आपको अपना ही एक पैम्पलेट है फ्रेंड्स, मैंने एक अपना खुद का एक पैम्पलेट बना रखा है, उस पैम्पलेट को इसके अंदर मैं मर्ज करूंगा। वो किस तरीके से मर्ज करना है जिससे कि फ्रेंड्स जो YouTube होता है उसको ये पता नहीं चल पाता है कि वीडियो ऑलरेडी भी YouTube पे डल चुकी है या नहीं डल चुकी है। तो फ्रेंड्स जैसे ही मैं फ्रेंड्स यहाँ पे जाता हूँ, ऐड पे जाने के बाद फ्रेंड्स मेरा एक पैम्पलेट्स है फ्रेंड्स, ये पैम्पलेट्स है मेरा, ये देखो, इस पैम्पलेट्स को फ्रेंड्स आपको थोड़ा छोटा करना है और इस तरीके से आपको यहाँ पे इसको लगा देना है, क्योंकि फ्रेंड्स जितना ही छोटा करके आप लगाओगे ना उतना ही ज्यादा ये दिखेगा बढ़िया से। जैसे कि देखो ये पैम्पलेट्स मैंने अपना यहाँ पे इस तरीके से मैंने लगा दिया। इसको चाहो तो आप पैम्पलेट्स को थोड़ा बड़ा भी कर सकते हो, चाहो तो छोटा कर सकते हो, बल्कि फ्रेंड्स पैम्पलेट को मैं ज्यादातर आपको मैं सजेशन दूंगा कि आपको इस पैम्पलेट्स को छोटा ही रखना है इस फ्रेम के, इस फ्रेम में ज्यादा बड़ा आपको पैम्पलेट्स नहीं रखना। अगर आपको पैम्पलेट्स नहीं भी रखना है तो भी मत रखो, तो भी आपकी जो वीडियो है वो चलेगी और बहुत अच्छी तरीके से चलेगी। फ्रेंड्स जैसे ही पैम्पलेट्स आप यहाँ लगा दोगे, पैम्पलेट्स लगाने के बाद फिर क्या करना है, आपने जो भी सीरियल की वीडियो को डाउनलोड किया है उस वीडियो को आपको दोबारा उठा लेना है अपने इस पे, जैसे टाइमलाइन पे है जो मेरी वीडियो है, ये है मेरी वीडियो फ्रेंड्स, ये मेरी फ्रेंड्स फुल वीडियो है। और इस वीडियो को मैंने फ्रेंड्स अपने टाइमलाइन पे उठा के और फ्रेंड्स यहाँ पे ठीक ये देखो फ्रेंड्स, ये अभी जो वीडियो आ रही है सिक्सटीन इंटू नाइन रेशो में आ रही है, तो हम इसके रेशो को चेंज करेंगे। अगर हम इसके रेशो को चेंज नहीं करेंगे तो ये फ्रेंड्स क्या होगी वीडियो की, फिर आपकी वीडियो वैसी ही copyright आ जाएगा, क्योंकि कितनी भी छोटी क्लिप लगा लो किसी वीडियो की, जो वीडियो YouTube पर डल चुकी है तो आएगा ही आएगा, जब तक उसका जो साइज होता है, जैसे कि आप YouTube पर देखते हो कि सिक्सटीन इंटू नाइन के रेशो डला हुआ है, अगर आप उसी रेशो में कितनी भी छोटी करके वीडियो डालोगे तो उसका copyright आएगा ही आएगा। तो आपको क्या करना, सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे जाना है, क्रॉप पे जाना है। यहाँ पे ये मैं क्रॉप पे गया और क्रॉप पे जाने के बाद फ्रेंड्स इसकी थोड़ी सी रेशो ना आगे पीछे थोड़ी बहुत इसे कम कर देनी है। जैसे ये देखो मैं जैसे कर रहा हूं फ्रेंड्स, ये रेशो कम होने के बाद आप देख पाओगे थोड़ा बहुत क्या होता है कि जो सीरियल का जो पर्सन होता है उसका फेस थोड़ा बहुत कटता है और कटेगा ही फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने जो है इसको थोड़ा बहुत क्रॉप कर दिया है। ये देखो इसको जैसे जैसे मैं एडजस्ट कर रहा हूं वैसे वैसे आपका एडजस्ट करना है, जैसा कि आप ये देख पा रहे हो। मैं वीडियो थोड़ा स्टार्ट करके मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो इसमें फ्रेंड्स प्लस पॉइंट ये हुआ कि फ्रेंड्स इसमें देखो जो ऊपर जो बैकग्राउंड में वो चल रहा है, बैकग्राउंड में तो अलग चल ही रहा है, उससे तो पता नहीं चलेगा YouTube को कि क्या चीज है ये, फर्स्ट बात। सेकंड ये है कि हम इसको बिल्कुल छोटा करके लगा रहे हैं। और फ्रेंड्स थर्ड बात यह है कि जो हमने वीडियो जो उनकी जो YouTube पर डली है सिक्सटीन इंटू नाइन रेशो की वीडियो डली है, उसको हम फ्रेंड्स हाफ कर दे रहे हैं, मतलब वन बाई वन कर दो या फिर वन बाई टू कर दो, चाहे वन बाई थ्री कर दो, जैसे भी आप चाहो उसको कर सकते हो।
बैकग्राउंड को थोड़ा हम और इसको हम बड़ा करेंगे, जिससे कि फ्रेंड्स हमारा जो फ्रेम है ये वीडियो का, इसमें हमारा एडजस्ट पूरा हो जाए। और फ्रेंड्स बैकग्राउंड पीछे का करके और इसको हम फ्रेंड्स पूरा हम इसको एडजस्ट इस तरीके से कर देंगे। ये आप देख पा रहे हैं कि मेरा जो वीडियो है फ्रेंड्स ये पूरा एडजस्ट हो चुका है, नीचे ये चल रहा है, ऊपर वो चल रहा था। इस तरीके से YouTube आपको नहीं पकड़ पाएगा कि फ्रेंड्स ये वीडियो ऑलरेडी YouTube पर डली हुई है कि नहीं डली हुई है। ये तो सिर्फ फ्रेंड्स स्टार्टिंग पॉइंट था। उसके बाद मैं स्टेप बाय स्टेप आपके तीन से चार से स्टेप बताऊंगा जिसको आपको गौर से सुनना है। अगर आपने गौर से नहीं सुना तो आप ये नहीं कर पाओगे, ध्यान रखना। जैसे फ्रेंड्स ये स्टार्टिंग का होता था, स्टार्टिंग का फ्रेंड्स आपको जैसे कि ये पार्ट है, यहां पे आपको क्या करना है, यहां तक, यहां तक जो पहला पार्ट है, जो पहला पार्ट मैंने कट कर रखा है, यहां पे आपको लगाना है फिल्टर। हर एक पार्ट में आपको फिल्टर चेंज करके लगाना है, किस तरीके से लगाना है ये ध्यान रखना। जैसे कि पहला पार्ट है, पहला पार्ट में फ्रेंड्स मैं फिल्टर पे जाता हूं। जैसे फ्रेंड्स मैं फिल्टर पे गया तो फ्रेंड्स फिल्टर हमेशा आपको चेंज करके लगाना है, सेम फिल्टर आपको कभी नहीं लगाना, ध्यान रखना। अगर आप सेम फिल्टर लगाओगे तो फिर बोलोगे सर मेरा copyright आ रहा है और मेरी वीडियो ब्लॉक हो जा रही है, तो ये मैं बाद में आपकी नहीं सुनूंगा बिल्कुल भी। तो फ्रेंड्स पहला फिल्टर हम ये लगाते हैं लाइट वाला, जो लाइट है, कलर्ड है, चाहे जो भी है, सिंपल है, इसको हम लगा के हमको इसको यस कर देते हैं। तो फ्रेंड्स ये पहला फिल्टर देख पाओगे पीछे का बैकग्राउंड चेंज हो गया है, इसमें देख पाओगे और इसमें देख पाओगे बिल्कुल बैकग्राउंड चेंज हो गया है, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें तो डार्क है और यहाँ आने के बाद ये हल्का हो जा रहा है। तो क्या होता है कि जब स्टेप बाय स्टेप जैसे कि 10-10 सेकंड पर जब उसका कलर चेंजिंग होता रहता है तो YouTube को ये नहीं पता चल पाता है कि सेम चीज है। और यही ठीक प्रोसेस आप अपना के Facebook पे भी video upload करोगे तो आपके Facebook पे भी copyright नहीं आता है। उसी तरीके से फ्रेंड्स आप देख पाओगे जैसे ये वीडियो है, इस वीडियो को भी कट करेंगे और इस वीडियो पे के लेयर पे भी, इस वीडियो के लेयर पे भी हम लोग क्या लगाएंगे, फिल्टर लगाएंगे। जैसे कि मैं दिखा रहा हूं आपको, ये देखो फिल्टर पे गया, बैकग्राउंड का तो फिल्टर हमने लगाया लगाया, बट लेकिन इसका भी हम फिल्टर लगाएंगे, क्योंकि एक टाइम पर दो काम करना भाई हमें। अभी ये देखो ये लग रहा फिल्टर, ये अगर फ्रेंड्स यहां से अप्लाई ऑल कर दोगे तो सभी पे अप्लाई हो जाएगा, तो आपको अप्लाई ऑल कभी भी नहीं करना है, आपको मैनुअली एक चीज पे ही अप्लाई करना है। जैसे ही आप लगा देंगे तो फ्रेंड देख पाओगे इसके ऊपर भी फिल्टर लग गया, बट लेकिन इसके ऊपर फिल्टर ये नहीं लगा है। उसी तरीके से फिर क्या करना है हमें, फिर यहां से यहां तक इसको कट करना है। स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं भाई, ऐसा कोई नहीं बताएगा जैसे मैं बता रहा हूं आपको। ये पोर्शन हो गया ना, इस पोर्शन में फिर आपको क्या करना है, नया फिल्टर ओपन करना है। जैसे नया फिल्टर मैं फूड में गया, आप जैसे देख पा रहे हो मैं स्टेप बाय स्टेप सभी फिल्टर लगा रहा हूं। पहला पार्ट फ्रेंड देख दस सेकंड का है, ज्यादा नहीं है। पहला पार्ट दस सेकंड का है, दूसरा पार्ट आपका दस सेकंड का। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपको दस दस सेकंड का पार्ट आपको कट कर लेना है। जो थर्ड पॉइंट अपना, फर्स्ट पॉइंट है कि फ्रेंड्स आपको लेयर पे ही फिल्टर लगाना है, और सेकंड पॉइंट है कि आपने जो बैकग्राउंड लगाया उस पर भी लेयर पे ही फिल्टर आपको लगाना लगाना है। जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हो कि जो आपका तो तीसरा स्टेप है, तीसरे स्टेप को आपको किस तरीके से यूज करना है ध्यान से जरा सुनना दोस्तों।
दोस्तों जैसा कि देख पा रहा हूं, मैंने जो वीडियो ऊपर वाली ली है, जो बैकग्राउंड लिया है, वो 10-10 सेकंड पे मैंने कट कर दिया है। 10 सेकंड पे, 8 सेकंड पे ऊपर देख पाओगे सारे मैंने कट कर रखे हैं, ये देख पाओगे। तो फ्रेंड्स क्या करना है कि आपको भी इसी तरीके से 10-10 सेकंड पे ऊपर भी कट करना है, जो लेयर पे आपने ये वीडियो ले रखा है, जैसे जो वीडियो चल रही है ये, ये मैंने 10-10 सेकंड पे कट कर रखा है इसको भी, जैसे देख पा रहे हो। तो फ्रेंड्स आपको इसी तरीके से 10-10 सेकंड पे आपको सबको कट कर लेना है। उसके बाद क्या करना, जो भी आपने लेयर लगाया है इसको फ्रेंड्स क्या करना, आपको फिल्टर लगाना है। या तो फ्रेंड्स आप एडजस्टमेंट पे जाइए और एडजस्टमेंट पे जाके वहां से आप चाहो तो उसे चेंज कर सकते हो, अगर आप फिल्टर नहीं लगाना चाहते हो तो। एडजस्टमेंट में क्या होगा कि आप अपने हिसाब से कलर क्रिएट कर सकते हो, बना सकते हो, चेंजिंग कर सकते हो। तो फ्रेंड्स मैं अभी मैं फिल्टर पे जाता हूं। फिल्टर पे जाने के बाद फ्रेंड्स मैं एडजस्टमेंट में जाता हूं। मैं एडजस्टमेंट में जाने के बाद मैं क्या करता हूं, इसका कॉन्ट्रास्ट थोड़ा बढ़ा देता हूं और फ्रेंड्स सिचुएशन इसकी घटा देता हूं। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, जो 10 पार्ट का जो ये था और इसमें देखोगे, देखो फ्रेंड्स कितना फर्क हो रहा है। इसमें जो पहले पार्ट के 10 सेकंड में जो वीडियो आ रहा है वो डार्क आ रही है और सेकंड पार्ट में देखना फ्रेंड्स वो हल्की आएगी, जैसे आप सुन पा रहे हो, जैसे देखना भी आप, ये डार्क आ रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स ये फेड हो गया, देखो ये कलर, ये कलर फेड हो गया, आपको देख के पता चल जाएगा, जब आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि फेड हो गया। ये था फ्रेंड्स फोर्थ पॉइंट, जिससे कि फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि जो भी आपने ऊपर भी लेयर लिया है ना, ये ऊपर बैकग्राउंड वाले पे भी कलर चेंज करना है और नीचे जो आपने लेयर पे जो सीरियल उठाया है आपने उसका भी कलर चेंज करना है, ठीक है। फ्रेंड्स आपका पांचवा पॉइंट है, पांचवा पॉइंट में क्या करना है आपको, पांचवें पॉइंट में आपको जैसी थोड़ी सी वीडियो आपकी बन जाए ना तो बीच में आपको थोड़ा सा वॉइस ओवर कर देना है। जैसे कि मान लो कि ये वीडियो चल रही है, इस तरीके से वीडियो चल रही है, तो फ्रेंड्स ये वीडियो चलते चलते ना इसमें आपको अपने आवाज से भी कुछ बोलना है कि आज जो भी कुछ होने वाला है, चाहे ये होने हो सकता है, ये चीज लग रहा है, तो आपको किस तरीके से करना है, आपको बैकग्राउंड में उस सीरियल की आवाज को चलते रहने देना है। और आपको यहां से जैसे आप यहाँ पे आओगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ऑडियो का एक ऑप्शन आता है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं, मैं यहां से आपको ऑडियो को ऐड करना है, जैसे आप देख पाओगे यहाँ पे ये देखो ऑडियो है ना, ऑडियो इफेक्ट में जाओगे तो ऑडियो इफेक्ट में जाना है। तो फ्रेंड्स आपको ये ऑडियो इफेक्ट में जाना है और जो भी ऑडियो इफेक्ट है ना 10 सेकंड के हर एक बात थोड़ा बहुत ऑडियो को चेंज कर देना है। जैसे कि फ्रेंड्स देखो डीप आवाज होगी, जैसे ये सुनो आप, ये आपको सुना देता हूं, जैसे कि आपने सुना कि देखो यहाँ पे क्या हुआ, 10 सेकंड की जो आवाज था ये आवाज हो गया डीप हो गया आवाज, आवाज मतलब, मतलब कहते हैं ना कि आवाज चेंजिंग हो गया। फिर आपको यहाँ पे 10 सेकंड पे फिर आपको जाना है, फिर आपको ऑडियो इफेक्ट पे जाना है और फिर आपको कोई सा भी ऑडियो इसमें इको लगा देना, सपोज that eco ही लगा दो। ये देखो, ये देखो, देखो जैसा आप सुन पा रहे हैं, मैं आपको सुना रहा हूं फ्रेंड सारी चीजें करके ये। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से जैसे मैं 10 सेकंड में मैंने चेंज किया, इसमें वॉइस जो डाला मैंने डीप आवाज डाली, जैसे सुनो आप देखो इसमें डीप आवाज आ रही है और 10 सेकंड के बाद ठीक देखना इसमें आएगा कि इको क्या आएगी,
कर दीजिए, कर दीजिए।
मैं आती हूँ, मैं आती हूँ।
देखो इसी तरीके से फ्रेंड्स और 10 सेकंड बाद कुछ और आपको चेंजिंग कर देना है। तो इस तरीके से आपको अपने वीडियो के अंदर क्रिएटिविटी लानी है। जितना ज्यादा आप क्रिएटिविटी लेके आओगे उतना ही ज्यादा आपकी वीडियो निखर के एडिटिंग होगी और वो अच्छा खासा अगर आप अगर उसके बाद अगर आप YouTube पर अपलोड करोगे तो आपको इतना सा भी ना आपका बिल्कुल भी copyright नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स जो भी मैंने आज की इस वीडियो में बताया, आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो मैंने फ्रेंड्स अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, आप चाहो तो वहां पे मुझे मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे, मैं आपको सारी डिटेल दूंगा। एक जो मेरा फ्रेंड्स व्हाट्सएप का जो चैनल है उसको मैं लिंक डाल रहा हूं, उसको फटाफट फॉलो कर लो, क्योंकि उसमें मैं आपको ऐसी एक ट्रिक बताने वाला हूं इसी वीडियो को एडिटिंग की, जो मैं वीडियो में नहीं बता सकता। अगर वो ट्रिक मैंने वीडियो में बता दिया तो मेरी वीडियो पे copyright भी आ सकता है और strike भी आ सकता है। अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक मेरे ज्वाइन बटन को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि जो भी मेरे ज्वाइन बटन को ज्वाइन कर लेगा उसको मैं ऐसी ऐसी बातें बताने वाला हूं जो कि मैं अपनी वीडियो पे नहीं बता सकता हूं मैं, क्योंकि कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो पेड होती हैं जिन्हें हम फ्री में नहीं बता सकते हैं। तो जो भी मेरे ज्वाइन बटन को ज्वाइन कर लेगा, मेरे व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेज दे, मैं आपको वो चीजें, वो सारी जो, जो डीप जो बातें होती है वो सारी मैं आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। तो फिर से मिलेंगे नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।